नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों आज की जो नौकरी की अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, यह है आईटीआई की लेकर आया हूँ। ऐसे बच्चे जिन्होंने आईटीआई नहीं किया या फिर जिनकी ट्रेड यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, वे बच्चे भी इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं दसवीं के बेस पर। वो बच्चे जो है एक पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे हेल्पर के लिए। बाकी और भी कैटेगरीज है यहाँ पर, प्रोफाइल्स है, उसे मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। एक चीज़, यह जो फॉर्म है ऑल ओवर से, ऑल ओवर इंडिया से आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। लगभग आप लोगों के पास मान के चलो 28 से 29 दिन है इसका फॉर्म फिल करने के लिए। इसके फॉर्म की वीडियो आप लोगों को पूरी कोशिश है आज रात 8 बजे से पहले प्रोवाइड कर दूं, सो that आप लोग जो है इसका फॉर्म प्रॉपर तरीके से फिल कर सको। ये जो NIELIT है, NIELIT भवन, ये दिल्ली में ही है और मेरे ही घर के पास है। लेकिन आप ये मत समझना कि यहाँ पर आप लोगों को पोस्टिंग मिलेगी, ये ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी आप लोगों को पोस्टिंग दे सकते हैं, क्योंकि NIELIT के बहुत डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में आप लोगों को यूनिट देखने को मिल जाएंगे। इसमें लड़का लड़की दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वैसे वुमेन हैं तो आप लोगों का किसी भी प्रकार का पैसा नहीं लगना है। एससी है तो भी नहीं लगेगा, एसटी है तो भी नहीं लगेगा, पीडब्ल्यूबीडी है तो भी नहीं लगेगा, लेकिन जनरल या फिर ओबीसी से है तो आप लोगों को पैसे पे करने पड़ेंगे। बाकी अगर मैं बात करूं तो ड्रोट्समैन वाली जो वैकेंसी है इसमें छः साल का एक्सपीरियंस मांगा है, तो इस पर मैं फोकस मैं नहीं करूँगा। सत्ताईस साल मैक्सिमम एज दे रखी है। यहाँ पर आप लोगों को आईटीआई वाली जो पोस्ट है उसमें रिटर्न निकालना है और ट्रेड टेस्ट देना है, यानी स्किल टेस्ट देना है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लैब असिस्टेंट में, इसमें आप लोगों से बारहवीं पास मांगा है और यहाँ पर आप लोगों से जो है दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है। अगर आप दसवीं के बेस पे अप्लाई करते हैं तो चार साल का एक्सपीरियंस आपका लगेगा। इसमें सिर्फ रिटर्न टेस्ट होगा। उसके बाद जो थर्ड नंबर पे है लैब असिस्टेंट की, इसमें आप लोगों को बारहवीं पास होना है साइंस स्ट्रीम से, चाहे वो पीसीएम हो चाहे वो आप लोगों का पीसीबी हो, उसमें आप लोगों का जो है किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन अगर आप दसवीं के बेस पे अप्लाई करेंगे तो दो साल का एक्सपीरियंस का क्राइटेरिया इन्होंने रखा है। इसमें सिर्फ आपका रिटर्न होगा। अब हम लोग आ जाते हैं आईटीआई पर, फिर दसवीं पास पे आएंगे। ट्रेड्समैन बी की वैकेंसीज है, जिसमें अगर आपने आईटीआई इलेक्ट्रिक से, इलेक्ट्रिकल से किया है या इलेक्ट्रॉनिक्स से किया है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें रिटन टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट होगा। इलेक्ट्रिकल आप लोगों को कंफ्यूज करेगा कि इसमें वायरमैन वाले अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, तो इसके लिए मैं कोशिश करूंगा कि जो है जैसे वादा किया था ऑनलाइन एंड ऑफलाइन ज्ञान पर कि डिपार्टमेंट को एक बार कॉल करके कंफर्म करूंगा। अगर वो लोग बोल देंगे कि अप्लाई कर सकते हैं तो मैं आप लोगों को ज़रूर उसके बारे में Telegram पे इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी जो है इलेक्ट्रिशियन पूरी पॉसिबिलिटी कि अप्लाई करें, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक इसमें अप्लाई करें, ठीक है, उनके लिए कोई कंडीशन नहीं है। लेकिन सिलेबस को देख के थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा था, तो उस पर भी मैं एक बार नज़र मार लूँगा और डिपार्टमेंट से वो चीज़ भी पूछ लूँगा अगर डिपार्टमेंट फ़ोन पिक करता है तो। अदरवाइज़ दूसरे तरीके से इसकी इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करूँगा।
हेल्पर बी की जो वैकेंसी है इसमें सिंपल दसवीं पास चाहिए। जितनी भी आईटीआई वाले हैं, अगर आपकी ट्रेड अवेलेबल नहीं है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो जो आप लोगों की डिटेल्ड ऑफ वैकेंसीज है उसे आप देख सकते हैं कितनी कितनी है। और अगर मैं टेक्नीशियन बी की बात करूँ तो यहाँ पर छब्बीस है, सेग्रीगेशन आप लोग देख लो, रीजन वाइज दे रखा है। और जो हेल्पर है, हेल्पर में चौबीस है, रीजन वाइज सेग्रीगेशन दे रखा है। अगर बात करूँ तो पी डब्ल्यू बी डी वाले बच्चे भी अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन मिनिमम डिसेबिलिटी फोर्टी परसेंट का क्राइटेरिया है। ओ एच में आप लोगों का ओ एल कैटेगरी के और एच एच कैटेगरी के अप्लाई करेंगे पी डब्ल्यू बी डी में, ठीक है। इसमें और ऊपर वाले में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है पी डब्ल्यू बी डी में ओ एच के, ओ एल और एच एच के बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। तो ये कंडीशन है। बाकी जो रोड्समैन सी है, लैब असिस्टेंट है, लैब असिस्टेंट बी है, उसमें जो क्राइटेरिया है पी डब्ल्यू बी डी का वो थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर आगे बढ़ते हैं, एज लिमिट मैंने आपको बताई दी है, बाकी रिलैक्सेशन ऑल ओवर इंडिया से आपको मिलेगा। Place of posting all over India में कहीं पे भी आपको पोस्टिंग दे सकते हैं। ये इनका फॉर्म का लिंक है, अभी आपको दिखा दूंगा फॉर्म। फॉर्म आप लोग इकतीस अक्टूबर तक भर सकते हैं। जो मैंने फ़ी के बारे में आपको स्टार्टिंग में बता दिया, बाकी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ये कुछ सिलेबस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। जो आईटी के बेस पे अप्लाई करेगा उनके लिए ये क्राइटेरिया है, और जो हेल्पर के लिए अप्लाई करेगा उनके लिए ये क्राइटेरिया है। ये वाला सॉरी, ये आई आप लोगों का जो है ये आईटीआई के लिए और ये जो है आप लोगों का हेल्पर वाली पोस्ट के लिए, यानी दसवीं पास वाली, ठीक है। तो वही सेम सिलेबस है जो डीआरडीओ में आप लोगों का आता है। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन रहता है तो मुझे बताना, मैं पूरी कोशिश करूंगा इसकी जानकारी आपको दे सकूं। पूरी कोशिश है कि हम लोग आप लोगों को जो है इसका कोर्स भी जनरेट करके दें सून, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस रख लो, मैं बताता हूँ आपको, मे बी फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को आपको प्रोवाइड करूँगा। और कोशिश रहेगी कि आप लोग जो है इसका फॉर्म फिल करवाएं अपने जो है साइबर कैफ़े से या खुद फिल करें, लेकिन फॉर्म ज़रूर फिल करना है। अगर आप लोगों को मैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलूँ तो यहाँ पर आप लोगों को इनका सिलेबस भी देखने को मिल जाएगा। ये डिटेल एडवर्टाइजमेंट है, ये सिलेबस है ड्राफ्ट्समैन सी का, तो इसमें तो एक्सपीरियंस मांगा है, इसे छोड़ रहा हूँ। ये वाली जो है ना, इसमें आईटीआई का सिलेबस है, तो इसे एक बार देख लेना, सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएगी। इंस्ट्रक्शन कैसे अप्लाई करना ये है, न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन करके कैसे आप लोग करेंगे ये लिंक ये है। ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो लॉगिन करके यहाँ से अप्लाई करेंगे। फॉर्म की वीडियो दोबारा बोल रहा हूँ, रात आठ बजे से पहले आपको मिलेगी, तो थोड़ा सा वेट आप लोग कर लेना। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए। किसी भी प्रकार की समस्या है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करना। इसके अलावा Telegram आप लोग ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई देके आपकी समस्याओं का समाधान कर दूँ। धन्यवाद।